शादी के 20 साल बात टीवी के पॉपुलर कपल ने सुनाई खुश खबरी, वीडियो शेयर कर दी, गुड न्यूस थो फैंस देने लगे बधाई, नए और आलिशान घर के मालिक बने शिल्पा सकलानी और अपूरवगनी होतरी, तीन साल पहले ही बनवाली थी नेम प्लेट, त अब जाकर पूरी हुई इच्छा, जी हाँ, टीवी के पॉपुलर कपल शिल्पा सकलानी और अपूरवगनी होतरी ने अपने फैंस को ये खुश खबरी सुनाई है, शिल्पा और अपूरवब नए और आलिशान घर के मालिक बन गए है, खुद एक वीडियो शेयर कर शिल् अपूरवगनी होतरी सीरियल अनुपुमा के बाद से ही किसी नए टीवी शो में दिखाई नहीं दिये हैं, लेकिन हाँ, आक्टर अपने व्लॉग्स के जरिये फैंस के साथ जरूर कनेक्टेट रहते हैं, अपने लेटिस्ट व्लॉग में ही अपूरव और शिल्पा ने काफी लंबे वक्त से नया और बड़ा घर खरीदने की प्लानिंग कर रही थी, और अब जाकर उनका ये सपना पूरा हो रहा है, अपूर्व ने जो वीडियो शेयर किया है, उसमें घर का सारा समान पैक हुआ दिख रहा है, वीडियो में अपूर्व बता रहे हैं कि फिलहा अपूर्व ने उसी सोसाइटी में एक दूसरी बिल्डिंग में कुछ दिनों के लिए घर किराय पर लिया है, अपने व्लॉग में अपूर्व ने ये जानकारी भी दी है कि करीब तीन साल पहले ही उन्होंने शिल्पा और अपने नाम की एक नई नेम प्लेट खरीद ली थ अपूर्व और शिल्पा ने जैसे ही एक खुश खबरी अपने फैन्स को सुनाई तो कपल को फैमिली और फैन्स से बधाया मिलने का सिलसिला भी शुरू हो गया बता दें कि अपूर वगनी होतरी ने कई बॉलिवुड फिल्मों और टीवी शोज में काम किया है वहीं शिल्पा सकलानी भी टीवी की जानी मानी अक्ट्रिस रही है फिल्हाल शिल्पा एक तक अपूर के शोब परिनिती में नजर आ रही है कपल की लव स्टोरी की बात करें तो बता दें कि अपूर वगनी होतरी अक्ट्रिस शिल्पा सकलानी की क्रश हुआ करते थे शाहरु खान के फिल्म परदेश में अपूर्व को देख कर शिल्पा अपना दिल हार बैठी थी दोनों की मुलाकात एक कॉफी शॉप में हुई थी वही नागिन्त्री अक्ट्रिस रक्षंदा खान ने दोनों के बीच क्यूपिट का रोल प्ले किया था 24 जून 2004 को दोनों शादी के बंधन में बंधे थे Bureau Report E24